हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो देखो स्टूडेंट्स, अभी हम चैप्टर नंबर फोर की स्टडी कर रहे हैं। इसमें हमारे तीन लेक्चर्स हो चुके हैं और ये है हमारा लेक्चर नंबर फोर। तो इस लेक्चर नंबर फोर में हम किसके बारे में पढ़ने वाले हैं? तो यहाँ पर हम लोग सी वेव्स के बारे में पढ़ने वाले हैं कि जो हमारे ओशियंस होते हैं, सीज होते हैं, उसमें जो वेव्स आती है ना, जो लहरें आती हैं, उनके कारण किस प्रकार से इरोजन का, डिपोजिशन का और ट्रांसपोर्टेशन का काम होता है, वो चीज़ हम यहाँ पर इस लेक्चर में समझने वाले हैं। ठीक है, बाकी ये जो स्टार्टिंग के टॉपिक्स हैं इनको तो हम कवर कर ही चुके हैं। तो आइए फिर हम स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट्स और फिर समझते हैं कि किस प्रकार से जो हमारा समुद्र होता है ना, वो कौन-कौन से प्रकार के लैंडफॉर्म्स को बनाने में हेल्प करता है। तो आइए जरा हम समझते हैं work of sea waves and landforms. तो देखो, जो हमारे समुद्र में लहरें उठती है ना, उनसे ये सारे लैंडफॉर्म्स बनते हैं। सी केव बनता है, सी क्लिफ बनता है, वेव कट प्लेटफॉर्म्स बनते हैं, और क्या बनता है, सी स्टैक बनता है और सी आर्च बनता है। ठीक है, तो आओ मैं जरा आप लोगों को एक एक के बारे में बता देती हूँ। पहले आपको डायग्राम से समझा देती हूँ, फिर उसके बाद मैं आपको हर एक का एक्सप्लेनेशन भी बता दूंगी। ठीक है ना स्टूडेंट्स। तो अब देखो, जैसे कि हम देखते हैं कि समुद्र में क्या होता है, जो लहरें हैं वो आती हैं जाती हैं, लहरें आ रही हैं जा रही हैं। ऐसे होता है ना कि लहरें आती है, टाइड्स आते रहते हैं फिर जाते रहते हैं। अब जो लहरें हैं जब वो आएंगी तो उसके सामने अगर कोई ऑब्स्टेकल आया, कोई बड़ा सा पहाड़ आ गया, कोई पत्थर आ गया, तो वो उसको मतलब हिट करके जाएंगी ना, उसको क्या करेंगे, वो हिट करेंगे। मान लीजिए ये हमारा पहले जानते हो पूरा ऐसे पत्थर था, पूरा पैक था, इसमें जगह नहीं थी, ये पूरा के पूरा पैक था। अब समुद्री लहरें आती गई, इसके ऊपर हीट करती गई, तो हीट की वजह से क्या हुआ, मतलब इसको जब बार बार चोट लगेगी, बार बार चोट लगेगी, तो धीरे धीरे करके पहले इतना निर्मित हुआ होगा, फिर ऐसे कैसे करके ये पूरा ऐसे बन गया है। ठीक है, जिसको हमने क्या कह दिया प्यारे बच्चों, सी आर्च कह दिया। इसको हम क्या कहते हैं, सी आर्च। ऐसा मतलब ऐसा लगता है कि जैसे ये रिंग टाइप का बन गया है। ठीक है, फिर क्या होगा, फिर से समुद्री लहरें आएंगी, अब इसको भी मारेंगी, फिर ये ऐसे बनेगा, ऐसे बनेगा, और ऐसे करते करते ये पूरा टूट जाएगा और फिर वो सी स्टैक बन जाएगा। देख रहे हो आप सभी, ये सी स्टैक बन जाता है। ठीक, फिर वैसे ही पानी की लहरें आई तो यहाँ पे सी केव बना देती हैं और वेव कट प्लेटफॉर्म्स बन जाते हैं। ये सी क्लिफ है, ये जो आप देख रहे हो। ठीक है, तो ये सब कुछ बनता है सी वेव्स के कारण। तो कैसे होता है, आइए जरा हम इसके बारे में चर्चा करते हैं दोस्तों। देखिए, कोस्टल एरियाज में क्या होता है कि सी वेव्स जो है वो ये तीनों काम करती है, इरोजनल, डिपोजिशनल एंड ट्रांसपोर्टेशन का, ट्रांसपोर्टेशनल काम करती है। ठीक है, winds and tides cause the movements of sea water and as a result waves come to the coast. यानी देखो, जो हमारा कोस्ट, कोस्ट नहीं कहते, कोस्ट कहते हैं, राइट। देखिए, विंड्स और जो टाइड्स होते हैं ना, इनकी वजह से वाटर के अंदर जो सी का पानी है उसके अंदर हलचल होती है। इसका रिजल्ट क्या होता है कि जो वेव्स है ना वो किनारों पर आ जाते हैं, राइट। अब इनके हीटिंग की वजह से क्या होता है कि जो रॉक्स होते हैं प्यारे बच्चों, उनका इरोजन हो जाता है, राइट। फिर in coastal areas having wide beaches waves carry out depositional work. और यहाँ पर जो हम देखते हैं ना, हमारे बड़े बड़े बीचेस जो रहते हैं, ठीक है, तट, वो कैसे बनते हैं? वो डिपोजिशनल वर्क के द्वारा ही बनते हैं। मैं आपको बताऊँगी कैसे, डोंट वरी। आप पहले इरोजनल वर्क हम यहाँ पे समझते हैं, ये इरोजनल वर्क है और ये डिपोजिशनल वर्क। पहले इरोजनल वर्क की बात करेंगे, देखो कैसे कैसे क्या क्या होता है समझिएगा। देखिए, when the waves break at the coast, coast मतलब जब किनारे पर आकर के जो लहरें आ रही हैं, जब वो आकर के ब्रेक होती हैं, they bring with them water, trans, transported stones, pebbles and particles etcetera. यानी कि वो अपने साथ साथ क्या क्या लेकर के आती हैं, तो वो पानी लेकर के आती हैं, फिर वो स्टोन्स यानी कंकड़ पत्थर लेकर के आती है, सैंड पार्टिकल्स यानी कि रेत के कण उनके साथ आते हैं। This leads to the erosion of the coast. और इसकी वजह से क्या होगा, आप इसके साथ स्टोन आ रहा है, स्टोन आकर के बार बार किसी पत्थर में लड़ेगा, कैसे कैसे लड़ेगा, है ना, तो इसकी वजह से ये इरोजन का काम होता है। वहाँ पे जो चट्टाने रहेंगी, जो रॉक्स रहेंगे वो टूट जाएँगे, है ना। फिर उसके बाद यहाँ पे केमिकल और हाइड्रोकोलिक हाइड्रोलिक एक्शन के कारण क्या होता है, जो सी वेव्स है ना, मतलब ये क्या करते हैं, इरोजन का काम करते हैं। जैसे देखो ये कंकड़ पत्थर तो अपना इरोजन का काम कर ही रहे हैं, लेकिन इसके अलावा जो समुद्र में आने वाली जो लहरें हैं ना, वो भी यहाँ पर इसका काम करती है। क्योंकि देखो वो पानी कैसा होता है प्यारे बच्चों, आ, मतलब नमक युक्त होता है, नमक उसमें होता है ना, तो जब वो हमारे पत्थरों से, चट्टानों से टकराएगा, वो अंदर जाकर के पूरा परकुलेट हो जाएगा। ये हमने चैप्टर नंबर थ्री में बहुत अच्छे से देखे, देखा था कि किस प्रकार से होता है। फिर जब भाप बन करके पानी ऊपर चला जाएगा तो उसमें क्रिस्टल्स फॉर्म हो जाएँगे, जिसके कारण पत्थरों में दरारें आ जाएँगी, वो टूटने लगेंगे। तो हाइड्रोकॉलिक एक्शन होता है, एक तो वो उसको हीट कर रहा है, दूसरा केमिकली रिएक्शन भी होता है, जैसे मैंने आपको बताया ये केमिकल वाला था, क्रिस्टल ग्रोथ कैसे हो रहा था, राइट। तो मतलब केमिकल ग्रोथ होता है ना, जिसके कारण उसमें छेद छेद जैसा आपको पत्थर दिखाई देते होंगे, तो इस कारण से क्या होता है, इरोजन होता है। फिर कौन कौन से लैंडफॉर्म्स फॉर्म होते हैं, वेव कट प्लेटफॉर्म्स, फिर sea cave, sea arches, sea cliffs etcetera are form because of the erosional work of the waves. ये जो हमने यहाँ पर देखा ये सब इरोजनल वर्क है वेव्स के, क्योंकि ये सब क्या अगर कटाव कर रहे हैं ना, work, wave cut platform, sea cave बन गया, सी क्लिफ बन गया, देख रहे हो, सी आर्च बन गया, सी स्टैक बन गया, ठीक है। अब डिपोजिशनल वर्क हम देख लेते हैं, ये तो इनका इरोजनल वर्क था जिसके कारण वो सारे लैंडफॉर्म्स बने हैं। एंड डिपोजिशनल वर्क इसका क्या है students, let us see. So depositional work ये है, देखो डिपोजिशनल वर्क के कारण बीचेस बनते हैं, सैंड बार्स बनते हैं और लगून्स बनते हैं। मैं आपको दिखाती हूँ कैसे होते हैं, पहले एक बार पढ़ लेते हैं। देखो जो इरोडेड मटेरियल्स है ना, वो क्या होता है, अब जो तोड़ रहे हैं पत्थर वगैरह, बीच में कोई पहाड़ आ गया वो टूट रहा है, तो उसका जो मटेरियल रहेगा वीदरिंग वाला इरोडेड मटेरियल रहेगा, वो समुद्र में जाकर के जमा हो जाता है। फिर समुद्र में जब लहरें आती है ना, तो वो सारा जो मटेरियल है वो उसके साथ बाहर आता है, अंदर जाता है, बाहर आता है, अंदर जाता है, ऐसे करके वो डिपॉजिट होते जाता है उसके किनारों पर, ठीक है। तो क्या होता है, they become fine because of attrition and hitting of each other. पहले वो बड़े बड़े होते हैं, फिर वो धीरे धीरे करके छोटे छोटे टूट मतलब टुकड़ों में बढ़ जाते हैं, एकदम से फाइन बन जाते हैं, ठीक है। और फिर ये जो मटेरियल्स हैं जब ये किनारों पे डिपॉजिट होते हैं तो इनकी वजह से बहुत सारे लैंडफॉर्म जो है वो फॉर्म होते हैं, जैसे कि बीचेस। जैसे हम बीच पे जाते हैं तो बीच पे हम जाकर के देखते हैं ना, बालू बालू आपको दिखाई देगा, तो बालू कहीं आसमान से नहीं टपका है, वो वही समुद्र से, समुद्र में लहरें आ रही है तो अपने साथ बालू बहा करके लेकर के आ रही है, वहां पे आकर के पूरा फैला देती है। इस प्रकार से ये बीचेस बनते हैं। वैसे ही सैंड बार्स बनते हैं और लगून्स भी वैसे ही बनते हैं। मैं आपको दिखाऊं, ये सभी डिपोजिशनल वर्क है। किसके डिपोजिशनल वर्क हैं? सी वेव्स के, ठीक है। देखो सी केव्स है वो, और ये आपका लगून है, देख रहे हो, ये आपका लगून है। फिर फिर क्या, फिर ये देखो, हम्म, ये लगून हो गया, और सैंड बार्स ये देखो, ये बीचेस है, हाँ ये आपका बीच है, देख रहे हो, ये आपका बीच है, और ये ना सैंड बार है, देखो ये आपका सैंड बार है, देख रहे हो, ऐसे ऐसे करके बीच में पूरा बालू बालू इकट्ठा हो गया, तो ऐसे करके फॉर्म होता है। ये है डिपोजिशनल वर्क ऑफ, किसका डिपोजिशनल वर्क है? सी वेव्स का। आप सबका चित्र देख सकते हो, सी केव्स बने हुए हैं, फिर यहाँ पे लगून है, सी क्लिफ देख रहे हो, ऐसा डंडी जैसा खड़ा हो जाएगा, ये ऐसे ही नहीं बना, ये देखो पानी आ रहा था पहले, ये पूरा ऐसे रहा होगा, फिर इसने धीरे धीरे करके इसमें छेद किया, फिर उसके बाद और पानी आया और पानी आकर के इसको पूरा यहाँ से गायब कर दिया, ये ऐसा ही बचा। इधर भी एक बचा होगा जिसको तोड़ फोड़ करके वो लेकर के गई, ठीक है। तो ये एक दिन में तो होता नहीं है, कई सालों लग जाते हैं इसको होने के लिए। वेव कट प्लेटफॉर्म, फिर ये देखो, ये देखो सी आर्क ऐसे बनता है, सी आर्च। कुछ टाइम पहले ये पूरा ऐसे था, पूरा भरा, फिर धीरे धीरे कटा कटा, अब ऐसे कटेगा ऐसे कटेगा, ठीक है, तो ये पूरा बनते जाता है, ठीक। तो ये पढ़ा हमने समुद्री लहरों के बारे में, यानी कि सी वेव्स के बारे में। अब उसके बाद हमारा ये लास्ट टॉपिक बचता है प्यारे बच्चों, ग्राउंड वाटर। ग्राउंड वाटर किस प्रकार से इरोजन का, डिपोजिशन का काम करता है, ये हम देखेंगे हमारे अगले वीडियो में। अगला वीडियो आप देखिएगा, उसके बाद आपका ये चैप्टर हो जाएगा खत्म, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही, सभी को नमस्ते।